शहरों में जो रह रहे हैं उनके लिए खाद किस तरीके से तैयार की जा सकती
आपके रोज़मर्रा के जितने भी रसोई में से जो किचन वेस्ट निकलती है, सब्जी के छिलके हैं, फ्रूट के छिलके हैं या कुछ खाना बच गया है जिसको हम डस्टबिन में डालते हैं, उसकी जगह आप उससे बढ़िया कंपोस्ट कैसे तैयार करेंगे, अभी आप ये देखिए।
है? हम्म। हम्म।
आप कोशिश कीजिए कोई मिट्टी का मटका ले सकते हैं।
हम्म।
नीचे सबसे पहले इसमें गोबर के खाद की आपने एक लेयर बिछाई है।
जी।
उसके बाद ये सब्जी के छिलके हैं, कोई प्याज है, आलू है, यहाँ तक कि जो चाय पत्ती आप घर में यूज़ करते हैं उसे यूज़ के बाद आप इसमें डाल देंगे और कुछ कुछ देर बाद, दो दो तीन तीन दिन बाद आप इसको हिलाते जाइए। तो आप ये समझ लीजिए दो ढाई महीने में आपके पास बढ़िया कंपोस्ट तैयार हो जाएगी। जो भी आपने घर में छोटे से छोटा कोई मनी प्लांट भी लगा रखा है, कोई एरिका पाम लगा रखा है, कुछ भी कोई फल के पौधे लगा रहे हैं, किसी भी गमले में, किसी भी कच्ची ज़मीन पर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। या आप ये समझिए ये परमात्मा की सृष्टि का नियम है, हर चीज़ साइकिल में घूमती है।
हम्म। हम्म।
इन्हीं पत्तों से फिर दोबारा से नए पत्ते निकलेंगे, इन्हीं सब्जी के छिलकों से फिर नई सब्जियां बनेंगी। हमें तो सिर्फ ये काम करना है।
ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ the city headline ਤੇ ਮੈਂ ਹਾਂ ਨੇਹਾ ਮਲਿਕ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਕਿ ਖਾਦ ਕਿੱਦਾਂ ਬਣਾਈ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਤੇ ਜਿਵੇਂ ਘਰਾਂ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨਾਰਮਲੀ ਜਿਵੇਂ ਸਾਡੇ ਸਬਜ਼ੀ ਵਾਲਾ ਜਿਹੜਾ ਛਿਲਕੇ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿੱਦਾਂ ਯੂਜ਼ 'ਚ ਲਾਈਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਖਾਦ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਤਿਆਰ ਕਰੀਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਡਮ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਆਪਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਆ। ਨਮਸਕਾਰ ਮੈਮ।
नमस्कार जी।
मैं जो मैम आज हम बात करने जा रहे हैं खाद की, तो मैम हम सबसे पहले ये जानेंगे कि शहरों में जो रह रहे हैं उनके लिए खाद किस तरीके से तैयार की जा सकती है।
श्रु जो बात आज ये निष्काम बताने जा रही है, ये कोई नई बात नहीं है, शायद सदियों पुरानी है, लेकिन शायद हम थोड़ा भूल चुके हैं। आज हम फिर से इसको याद करके लोगों को प्रेरणा देना चाहते हैं। आप ये देख रहे हैं, ये ज्योति बेटी आपको जो घर में, जो शहरों में रहने वाले लोग हैं जिनके पास ज़्यादा कच्ची जगह नहीं है, वो अपने घर में खाद, बढ़िया कंपोस्ट कैसे तैयार कर सकते हैं।
जी।
आपके रोज़मर्रा के जितने भी रसोई में से जो किचन वेस्ट निकलती है, सब्जी के छिलके हैं, फ्रूट के छिलके हैं या कुछ खाना बच गया है जिसको हम डस्टबिन में डालते हैं, उसकी जगह आप उससे बढ़िया कंपोस्ट कैसे तैयार करेंगे, अभी आप ये देखिए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
ये कुछ हमने गोबर की ऑर्गेनिक बढ़िया खाद ली हुई है। एक बर्तन लेकर कोशिश कीजिए, ये मिट्टी का बर्तन लीजिए, जो अभी हम आपको वैसे प्लास्टिक का दिखा रहे हैं, आप कोशिश कीजिए कोई मिट्टी का मटका ले सकते हैं।
हम्म। हम्म।
नीचे सबसे पहले इसमें गोबर के खाद की आपने एक लेयर बिछाई है।
जी।
उसके बाद ये सब्जी के छिलके हैं, कोई प्याज है, आलू है, यहाँ तक कि जो चाय पत्ती आप घर में यूज़ करते हैं उसे यूज़ के बाद आप इसमें डाल देंगे।
हम्म।
आप कॉम करते हैं, जो आपके कंघे में बाल आते हैं वो हैं, नाखून काटते हैं, ये सब चीज़ें आप इस कंपोस्ट में डाल सकते हैं, इसमें यूज़ हो सकती हैं।
हम्म। क्या बात।
तो ये एक लेयर सब्जी के उसकी लगा दी। कुछ सूखे पत्ते हैं आपके पास, गार्डन वेस्ट है, अगर आपके पास कोई लॉन है, गार्डन है, तो उसके पत्ते भी बिल्कुल सूखे पत्ते चूरा करके आप ऐसे डाल सकते हैं। ऐसे लेयर पर लेयर बनाते जाइए, एक सब्जी की, एक गोबर के खाद की, कुछ पत्तों की। इस तरह जब ये आपका ये पंद्रह बीस महीने में ये आपका बर्तन भर जाएगा, इसको आप ढककर यूं ही कुछ दिनों के लिए छोड़ दीजिए और कुछ कुछ देर बाद, दो दो तीन तीन दिन बाद आप इसको हिलाते जाइए। तो आप ये समझ लीजिए दो ढाई महीने में आपके पास बढ़िया कंपोस्ट तैयार हो जाएगी, जो आपके जितने भी घर में गमले हैं, फूल पौधे लगा रखे हैं, उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं।
क्या बात है। कहने का मतलब ये है कि अब घर का कुछ भी सामान जो है वो वेस्ट वेस्ट नहीं होने वाला, सारा का सारा जो है यूज़ होने वाला है। तो अगर घर में रहते हो तो आप ये चीज़ ज़रूर देखो कि किस तरीके से खाद जो है तैयार की जा सकती है। तो मैम ये जो खाद तैयार की जा रही है, तो मैम ये किस किस सब्जी में या कहाँ कहाँ यूज़ होती है?
अरे किसी भी, जो भी आपने घर में छोटे से छोटा कोई मनी प्लांट भी लगा रखा है, कोई एरिका पाम लगा रखा है, कुछ भी कोई फल के पौधे लगा रहे हैं, किसी भी गमले में, किसी भी कच्ची ज़मीन पर आप इसे यूज़ कर सकते हैं। नहीं आपके पास पूरा यूज़ तो आप निष्काम सेवा आश्रम के पास पहुंचा सकते हैं, यहाँ पर हमारे पास बहुत लोग लेने आ जाते हैं,
क्या बात, क्या बात है। मतलब एक ऑर्गेनिक तरीके से जो है नेचुरली जो खाद है वो तैयार की जा रही है। घर में जो है <clears throat> गमले लगाए जाते हैं, बड़े कुछ लगाए जाते हैं घर में, जो पार्क होता है उनमें भी हमारे बूटे लगे होते हैं, तो हम उसमें भी यूज़ कर सकते हैं,
कहीं भी लगा सकते हैं, कहीं भी, किसी भी पार्क के, अपनी कॉलोनी का पार्क है उसके मालिक को दे दीजिए। और फिर इसमें अ, या आप ये समझिए, ये परमात्मा की सृष्टि का नियम है, हर चीज़ साइकिल में घूमती है।
हम्म हम्म
इन्हीं पत्तों से फिर दोबारा से नए पत्ते निकलेंगे, इन्हीं सब्जी के छिलकों से फिर नई सब्जियां बनेंगी। हमें तो सिर्फ ये काम करना है।
क्या बात। ਜੈਸੇ ਕਿ ਹਮਨੇ ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕੀਤੀ ਹੈ ਤੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਇਆ ਹੈ ਕਿ ਖਾਦ ਕਿੱਦਾਂ ਤਿਆਰ ਕਰੀਦੀ ਹੁੰਦੀ। ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਾਂਗੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਪਿੰਡਾਂ 'ਚ ਰਹਿ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਖਾਦ ਆ ਉਹ ਤਿਆਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ।
ਇਹਦੇ ਲਈ ਇਹ ਕੰਮ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬੜੇ ਪੱਧਰ 'ਤੇ ਕਰਨਾ ਪਏਗਾ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਗਾਉਂ ਦੇ ਸਰਪੰਚ ਹੈ ਜਾਂ ਗਾਉਂ ਦੇ ਲੋਕ ਵੀ ਹੈ, ਉਹ ਮਿਲ ਕੇ ਸਾਡਾ ਅਗਰ ਸਾਥ ਦੇਣ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਪੂਰੇ ਗਾਉਂ 'ਚੋਂ ਇੱਕ ਇੱਕ ਗਾਉਂ ਅਡੋਪਟ ਕਰਕੇ ਪੂਰੇ ਗਾਉਂ 'ਚੋਂ ਜਿਤਨੀ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਚਨ ਵੇਸਟ ਹੈ ਗਾਉਂ ਦੀ, ਉਹਨੂੰ ਇਕੱਠੀ ਕਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਰੱਖੀਏ। ਫਿਰ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਗੋਬਰ ਹੈ, ਸਭ ਕੋਲ ਪਸ਼ੂ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਹੈ, ਉਹ ਗੋਬਰ ਤੋਂ ਖਾਦ ਤਿਆਰ ਕਰੀਏ। ਫਿਰ ਗਾਉਂ 'ਚ ਕੋਈ ਐਸੀ ਖਾਲੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਈ ਹੈ, ਕੋਈ ਪੰਚਾਇਤ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਹੈ, ਹੋਰ ਕੋਈ ਐਸੀ ਜਗ੍ਹਾ ਖਾਲੀ ਹੈ ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ ਖੱਡੇ ਖੋਦ ਕੇ ਜਿੰਨੀ ਗਾਰਡਨ ਵੇਸਟ ਹੈ, ਸੁੱਕੇ ਪੱਤੇ ਹੈ, ਉਹ ਦਬਾ ਦਈਏ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਿਚਨ ਵੇਸਟ ਦਬਾ ਦਈਏ, ਗੋਬਰ ਦਬਾ ਦਈਏ। ਇਹ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, आप जरा कैमरा इधर करेंगे, ये जो आप खड्डा देख रहे हैं ये हमने चार महीने पहले खोदा था। इसमें हमने अपनी सारा गोबर है, ये गार्डन वेस्ट है, सब इसमें डाल दी थी जो भी हमारे पास था। आज जब हमने खोदा है तो देखिए आप कितनी बढ़िया कंपोस्ट इसमें से तैयार होके निकल रही है। बस इतना सा काम।
इतना सा काम और इतना फ़ायदा।
ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਸ਼ਹਿਰ ਜਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਵਿੱਚ, ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਿਓ ਤੇ ਲਾਈਕ ਕਮੈਂਟ ਕਰਕੇ ਜ਼ਰੂਰ ਦੱਸੋ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀਡੀਓ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀ ਲੱਗੀ ਹੈ। ਤੇ ਜ਼ਰੂਰ ਇਸ ਜਿਹੜਾ ਮੈਡਮ ਨੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਖਾਦ ਕਿੱਦਾਂ ਤਿਆਰ ਕਰੀਦੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਜ਼ਰੂਰ ਖਾਦ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ, ਕੀ ਪਤਾ ਤੁਹਾਡੀ ਹੋਰ ਵੀ ਵਧੀਆ ਖਾਦ ਬਣ ਜਾਵੇ। ਤੇ ਇਦਾਂ ਦੀ ਅਪਡੇਟਸ ਲਈ ਦੇਖਦੇ ਰਹੋ the city headline. ਮੈਂ ਨੇਹਾ ਮਲਿਕ, ਕੈਮਰਾ ਪਰਸਨ ਕਰਨ ਕੁਮਾਰ ਨਾਲ।